नमस्कार दोस्तों, Atal Anusandhan Academy यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, सुबह के इस वीडियो में प्रतियोगी जीवन से संबंधित विभिन्न महत्वपूर्ण सूचनाओं को लेकर के आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। तो आइए देखते हैं ऐसी कौन-कौन सी महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं। पहली सूचना यहाँ पर आप देख रहे हैं, सरकारी विभागों में चालीस हजार पदों पर होगी भर्ती। सरकारी नौकरी के लिए बेरोजगारों का नाम भेजने वाला विभाग अब निजी कंपनियों में भी नौकरी दिलाने का काम करेगा। इस वर्ष प्रदेश में पाँच सौ बहत्तर रोजगार मेले लगाने के साथ ही इस महीने के अंत तक सरकारी विभागों में चालीस हजार रिक्त पद ऑनलाइन हो जाएंगे। रोजगार की जानकारी देने के लिए विभाग की ओर से बनाए गए एकीकृत पोर्टल पर अठारह हजार से अधिक कंपनियां रजिस्टर्ड हो गई हैं। सेवा योजन विभाग की वेबसाइट पर कोई भी रोजगार बेरोजगार एक क्लिक पर नौकरी की पूरी जानकारी ले सकता है। विभाग के उपनिदेशक पीके पुंडीर ने बताया कि वेबसाइट पर संविदा भर्ती के साथ ही निजी कंपनियों की पूरी जानकारी अपलोड कर दी गई है। वेबसाइट पर जानकार जाकर युवा मनचाही नौकरी की जानकारी ले सकेंगे। संविदा भर्ती के लिए 18 से 45 वर्ष तक के बेरोजगारों के लिए अकेले सरकारी विभागों में करीब चालीस हजार भर्तियां होंगी। इनमें से एक हजार रिक्तियों की, एक हजार रिक्तियों की सूचना अब वेब पोर्टल पर अपलोड कर दी गई है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि रोजगारों पर योगी सरकार ध्यान दे रही है, लेकिन इनको संविदा पर नौकरी ना दे और सीधे-सीधे सरकारी नौकरी ही दे तो ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कंपनियों पर शिकंजा। कंपनी की ओर से यदि किसी युवा को नौकरी देकर फिर निकाल दिया जाता है तो इसकी पूरी जानकारी वेबसाइट पर देनी होगी। ऐसा न करने वाली कंपनी के विरुद्ध सरकारी नियमों के तहत कार्रवाई के साथ पंजीयन भी रद्द किया जा सकता है। वर्तमान में सूबे में 35 लाख से अधिक बेरोजगार और इससे ही अधिक श्रमिक पंजीकृत है। इसके बाद फिर अगली सूचना है, जेईई प्रवेश परीक्षा 2021 का आयोजन करेगी एनटीए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत शिक्षा के क्षेत्र में किए जा रहे सुधारों के साथ प्रवेश परीक्षाओं के प्रारूप एवं आयोजन को लेकर एकेटीयू लखनऊ के professor vice chancellor professor Vineet Kansal तथा एनआईईटी ग्रेटर नोएडा के कार्यकारी उपाध्यक्ष रमन बत्रा ने यहां आयोजित सम्मेलन में बताया कि एकेटीयू से संबद्ध संस्थानों में संचालित अभियंत्रण एवं व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में सत्र 2020 सत्र 2021-22 के प्रवेश हेतु प्रवेश परीक्षा जेईई प्रवेश परीक्षा 2021 के माध्यम से आयोजित की जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, एडमिट कार्ड में करा सकते हैं सुधार। आईआईटी बॉम्बे ने 2021 के एडमिट कार्ड में सुधार का मौका दिया है।
यदि किसी अभ्यर्थी के एडमिट कार्ड में कोई गड़बड़ी है तो वे बुधवार शाम तक उसमें सुधार करवा सकेंगे। इसके बाद अगली खबर है, गेट 2021 के एडमिट कार्ड में करवा सकते हैं सुधार। ये भी वही खबर है आईआईटी बॉम्बे की, और इसमें बुधवार तक एडमिट कार्ड में सुधार का मौका दिया गया है। इसके बाद असिस्टेंट प्रोफेसर पद पर चयनितों को नियुक्ति पत्र जारी। शिक्षा शास्त्र में 100 पदों पर हुआ था चयन, पाँच साल में पूरी हुई भर्ती। तीन अन्य विषयों की प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों को भी मिला नियुक्ति पत्र। तो इस प्रकार से दोस्तों विज्ञापन संख्या सैंतालीस की भर्ती पूरी हो चुकी है। अब छात्रों को विज्ञापन संख्या पचास का इंतजार है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर शिक्षा शास्त्र के सौ पदों पर चयनित अभ्यर्थियों को मंगलवार को नियुक्ति पत्र जारी कर दिए गए हैं। इसके साथ ही अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, अंग्रेजी की प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों को भी नियुक्ति पत्र मिल गए हैं। इस तरह पाँच साल पुरानी भर्ती मंगलवार को पूरी हो गई। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, पाँच से दस जन फरवरी के बीच शुरू हो सकती है प्रयोगात्मक परीक्षाएँ। यूपी बोर्ड की हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट 2021 की प्रयोगात्मक परीक्षाएँ फरवरी के 5 से 10 फरवरी के बीच शुरू हो सकती हैं। बोर्ड की ओर से हाई स्कूल में आंतरिक मूल्यांकन लागू होने के बाद अब बोर्ड को इंटरमीडिएट के लिए ही परीक्षक नियुक्ति कर प्रदेश भर में प्रयोगात्मक परीक्षाओं को समय से कराना है। महीने भर चलने वाली प्रयोगात्मक परीक्षाओं के मार्च के दूसरे सप्ताह तक पूर्ण होने की संभावना है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में बैक पेपर की परीक्षाएँ स्थगित। कोविड के कारण लिया गया फैसला। A N Jha hostel FCI building में मिले हैं संक्रमित। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की 21 जनवरी से प्रस्तावित स्नातक की बैक पेपर की परीक्षाएँ कोविड के मद्देनजर स्थगित कर दी गई हैं। वहीं सेमेस्टर परीक्षाओं को टाले जाने पर बुधवार को निर्णय लिया जा सका है लिया जा सकता है। ए एन झा हॉस्टल और इलाहाबाद विश्वविद्यालय की एफसीआई बिल्डिंग में कोरोना संक्रमित मिलने के बाद यह निर्णय लिया गया है। इस मामले मसले पर जल्द ही परीक्षा समिति की बैठक बुलाई जाएगी, जिसमें तय किया जाएगा कि आगे क्या किया जाना है। इसके बाद गणित प्रवक्ता गणित तीन पद पर परिणाम घोषित। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने मंगलवार को उत्तर प्रदेश विशेष अधीनस्थ सेवा पुरुष संवर्ग के तहत राजकीय इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता गणित के तीन पदों पर सीधी भर्ती का अंतिम परिणाम जारी कर दिया है। इसमें एक पद अनारक्षित और एक एक पद अन्य पिछड़ा वर्ग एवं अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। छत्तीस हजार पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थियों को विद्यालय आवंटन का इंतजार। बेसिक शिक्षा विभाग की ओर से उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में नियुक्ति पत्र पाने वाले छत्तीस हजार पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थियों को विद्यालय आवंटन का इंतजार है। अभ्यर्थियों ने बेसिक शिक्षा निदेशालय में मंगलवार को ज्ञापन सौंप कर विद्यालय आवंटन की मांग की है। दूसरी काउंसलिंग के अभ्यर्थियों को बताया है कि अंतरजनपदीय तबादले वाले शिक्षकों को उनके मूल तैनाती से रिलीव।
किए जाने और नए जिले में ज्वाइन और तैनाती के बाद खाली हुए स्थान पर विद्यालय का आवंटन किया जाएगा। शिक्षक भर्ती में चुने गए अभ्यर्थियों चंद्रमोहन अरुणेंद्र राघव ने बताया कि बेसिक शिक्षा निदेशालय में उन्हें बताया कि जनवरी के अंत तक सभी शिक्षकों को विद्यालय का आवंटन किया जाएगा। इसके बाद अगली का खबर है, डीएलएड की कॉपियों में हेराफेरी की शिकायत की हो रही जाँच। प्रदेश में डीएलएड की परीक्षा के बाद अब उनकी उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन में भी गड़बड़ी के आरोप लगे हैं। आरोप लगने के लिए प्रदेश के सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने शिकायत वाले जिलों की डीएलएड की कॉपी मंगाकर दोबारा मूल्यांकन करा रहे हैं। मूल्यांकन में गड़बड़ी सामने आने पर संबंधित डायट प्राचार्य के खिलाफ कार्रवाई के लिए शासन से संतुष्टि की जाएगी। रिक्त पदों पर भर्ती की मांग को लेकर सड़क पर उतरे युवा। बालसन चौराहे पर युवा मंच के बैनर तले जुटे सरकार को दी चेतावनी। सरकारी विभागों में रिक्त पदे, रिक्त पड़े पदों पर छह महीने के भीतर भर्ती कराने की मांग पर सोमवार को बालसन चौराहे पर एकत्र हुए युवाओं ने जोरदार प्रदर्शन किया। युवा मंच के बैनर तले एकत्र हुए युवाओं का कहना है कि अगर सरकार उनकी मांग को पूरा नहीं करती तो आंदोलन को और तेज किया जाएगा, जिसकी पूरी जिम्मेदारी प्रदेश सरकार की होगी। युवाओं ने इस संबंध में सीएम के नाम का ज्ञापन भी एसडीएम को सौंपा। बालसन चौराहे पर प्रदर्शन कर रहे युवाओं ने रिक्त पदों पर भर्ती की मुख्यमंत्री की घोषणा पर अमल करो रोजगार की। तो दोस्तों कल जो है युवा दिवस के अवसर पर छात्रों ने बालसन चौराहे पर धरना करके और जो भी पुरानी भर्ती हैं उनको जो है आवेदन मांगे जाएं, इसकी मांग की। साथ ही पुरानी भर्तियां जो भी लंबित हैं उनको शीघ्र अतिशीघ्र निस्तारण किए जाने की मांग की है। इसके बाद यहाँ पर अगली खबर है, ऑनलाइन परीक्षा कराने का निर्देश देने से इनकार। हाईकोर्ट ने कोरोना महामारी को देखते हुए केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की दसवीं व बारहवीं की बोर्ड परीक्षा ऑनलाइन कराने के निर्देश देने से इनकार कर दिया है। मुख्य न्यायमूर्ति डी एन पटेल व न्यायमूर्ति ज्योति सिंह की पीठ ने याचिका पर विचार करने से इनकार करते हुए कहा है कि परीक्षा कैसे कराना है यह संबंधित विभाग तय कर सकता है। शिक्षक भर्ती में त्रुटिपूर्ण आवेदन के 1300 मामले पहुँचे शासन। परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती में आवेदन पत्र, शैक्षिक दस्तावेज तथा जाति व प्रमाण निवास प्रमाण पत्र में मानवीय त्रुटि के लगभग तेरह सौ मामले शासन को प्राप्त हुए हैं। इनमें से 700 प्रकरण आवेदन पत्र में शैक्षिक अर्हता से प्राप्त वास्तविक अंक से अधिक या कम अंक भरने के हैं। इस मामले के परीक्षण के लिए शासन स्तर पर समिति गठित की गई है। समिति इन मामलों पर विचार कर रही है। शिक्षक भर्ती में शैक्षिक दस्तावेज, जाति व निवास प्रमाण पत्र में मानवीय त्रुटि के कारण जो अभ्यर्थी पहली और दूसरी काउंसलिंग से वंचित रह गए थे। बेसिक शिक्षा विभाग ने उन्हें इन गलतियों को सुधारने का मौका देते हुए बीती चार दिसंबर को इस मामले में शासनादेश जारी किया था। शासनादेश में अभिलेखी विसंगति को दूर करने के बारे में कार्यवाही करने के निर्देश दिए गए थे। कुछ खास तरह के मामलों में अभ्यर्थियों का चयन निरस्त करने के निर्देश दिए गए थे। इसके विरोध में अभ्यर्थियों ने राजधानी में बेसिक शिक्षा मंत्री का घेराव किया था। अभ्यर्थियों से मंत्री की वार्ता के बाद शासन ने त्रुटिपूर्ण आवेदन के ऐसे मामलों में जिला स्तर से निर्णय लिए जाने की बजाय उन्हें शासन को संदर्भित करने का निर्देश दिया है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, शिक्षा शास्त्र के चयनितों को कॉलेज हुआ आवंटन। तो विज्ञापन संख्या सैंतालीस असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है। अब छात्रों को विज्ञापन संख्या पचास का इंतजार है, किंतु विज्ञापन को आ, लेट किया जा रहा है, किसी तरह से विज्ञापन को फंसाया जा रहा है। एक साल बीतने के बाद भी अब तक जो है उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग द्वारा नई भर्ती के लिए विज्ञापन नहीं जारी किया गया है। इससे छात्रों में निराशा है और विज्ञापन का इंतजार है। इसके बाद अगली खबर है, अवर अभियंता पद पर 22 अभ्यर्थियों का चयन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने मंगलवार को जिला पंचायत केंद्रीय संक्राम्य संवर्ग के अंतर्गत अवर अभियंता का परिणाम जारी कर दिया है। पिछले महीने 21 से 23 दिसंबर तक अभ्यर्थियों का साक्षात्कार लिया गया था, जिसमें 22 अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। इसके बाद अगली खबर है, नए शिक्षक करेंगे सत्यापन, शुल्क का भुगतान। एडेड माध्यमिक कॉलेजों के नवनियुक्त शिक्षकों को अपना वेतन पाने के लिए अभिलेख सत्यापन का शुल्क अदा करना होगा। जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय में अभिलेख सत्यापन मद में धन न होने से सत्यापन का कार्य महीनों से लटका है। इस कारण वेतन न मिलने से प्रदेश भर के डेढ़ हजार से अधिक शिक्षक परेशान हैं। इसे देखते हुए शासन की ओर शासन को पाँच माह बाद अपना निर्णय बदलना पड़ा है, जिससे अब जल्द वेतन मिलने की उम्मीद जगी है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड इधर लगातार एडेड माध्यमिक कॉलेजों में प्राचार्य, प्रवक्ता, प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक का चयन करके भेज रहा है। नियम है कि नवनियुक्त शिक्षकों को वेतन का भुगतान तभी होगा जब उनके शैक्षिक अभिलेखों का सत्यापन संबंधित संस्था से पूरा किया जाए। शासन ने 31 जुलाई 2020 को आदेश दिया था कि चयन बोर्ड से कॉलेज आवंटित होने के बाद उनके शैक्षिक दस्तावेजों का जल्द सत्यापन कराया जाए। डीआईओएस पंजीकृत डाक के माध्यम से सत्यापन के लिए अभिलेख भेजने और सत्यापन आख्या भी पंजीकृत डाक से प्राप्त होने पर ही मान्य होगी। छह महीने में सभी विभागों के रिक्त पदों को भरने की मांग। युवा मंच ने, देखिए युवा मंच ने कल धरना किया था, यहाँ पर मांगे क्या थी? टीजीटी पीजीटी के पदों को तत्काल संशोधित विज्ञापन और पूरी भर्ती का कैलेंडर जारी किया जाए, सामाजिक विज्ञान का इंटरव्यू शुरू किया जाए, जीव विज्ञान की परीक्षा तत्काल घोषित की जाए, पच्चीस फीसदी प्रतीक्षा सूची जारी की जाए, तदर्थ शिक्षकों के पदों की संख्या को टीजीटी पीजीटी विज्ञापन में जोड़ा जाए, प्राथमिक विद्यालयों में रिक्त सभी पदों पर तत्काल विज्ञापन जारी हो।
प्राथमिक विद्यालयों में प्रधानाचार्य के खत्म किए गए पदों को बहाल किया जाए। उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग असिस्टेंट प्रोफेसर के रिक्त पदों पर छह माह में भर्ती पूरी करें। तो ये थी छात्रों की मांगे। कल जो है छात्रों द्वारा बालसन चौराहे पर धरना किया गया था। युवा दिवस के मौके पर युवा मंच ने रोजगार के लिए प्रदर्शन किया। मंच पदाधिकारियों का कहना था कि मुख्यमंत्री ने चार माह पहले रिक्त पदों पर तेजी से नियुक्ति कराने का ऐलान किया था, लेकिन अधिकांश विभाग खाली पदों का विज्ञापन जारी नहीं कर रहे हैं। उन्होंने छह महीने में सभी पदों को भरे जाने की मांग की है। मंच अध्यक्ष अनिल सिंह की ओर से इसे लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को संबोधित ज्ञापन एसडीएम सदर को सौंपा गया। युवा मंच के मुताबिक प्रदेश में माध्यमिक विद्यालयों, महाविद्यालयों व उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक भर्ती के लिए चयन संस्थाओं ने चार साल में अपेक्षित अपेक्षित विज्ञापन नहीं जारी किया है। इसके बाद हिंदी पीएचडी का एडमिट कार्ड आज होगा जारी। इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय में हिंदी पीएचडी में प्रवेश के लिए सत्रह जनवरी को संयुक्त शोध प्रवेश परीक्षा कराई जाएगी। इसका एडमिट कार्ड बुधवार को देर शाम तक जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की महत्वपूर्ण खबरें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत सा धन्यवाद। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए व अधिक से अधिक लोगों के बीच में शेयर करिए। धन्यवाद।